Assalamualaikum, कैसे हैं आप सब? तो प्यारे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आप सभी के लिए इफ़्तार स्पेशल एक बहुत ही मज़ेदार कबाब की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम कहते हैं chapli kabab. तो इस कबाब को बनाएंगे हम मेरे स्टाइल में। तो जल्दी से जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी सभी लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिल जाए। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है आधा किलो बीफ कीमा और यहाँ पर मैंने 20% इसमें फ़ैट भी पिसवा लिया था। आप चाहे तो इस रेसिपी को मटन कीमा से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मशीन का पिसा हुआ, बारीक पिसा हुआ कीमा लिया था। अब इसमें ऐड करते हैं हम वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा क्वार्टर टीस्पून के करीब मैं इसमें जायफल पाउडर ऐड कर रही हूँ, इससे कबाब में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और एक कप भरकर भुना हुआ बेसन। ये नॉर्मल बेसन था और मैंने इसे हल्का सा तवे पर भून लिया था। इससे कबाब हमारे जो कबाबों की बाइंडिंग होती है वो बहुत अच्छी होती है। और इसमें ऐड कर देंगे मुट्ठी भर बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिसके बगैर कबाब तो अधूरे होते ही हैं। और वन मीडियम साइज़ की चॉप्ड अनियन और एक बड़े साइज़ का बारीक चॉप्ड टमाटर और ग्रीन चिली छः से सात जिसे बारीक चॉप कर लिया था। जितना आप स्पाइसी पसंद करते हैं उतनी ग्रीन चिली रख सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें स्टार्टिंग में रेड चिली पाउडर का भी यूज़ किया है। इन सभी को कर देंगे हम अच्छे से मिक्स, जिससे हमारे सभी इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत ही अच्छी से बाइंडिंग देने के लिए, जिससे कबाब हमारे सॉफ्ट भी रहें, इसमें ऐड कर देंगे हम एक एग और इनको काफ़ी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो एग डालने से जब हम एग कबाबों को बनाते हैं ना और जब इनको फ्राई करते हैं तो हमारे कबाब फटते नहीं हैं। तो जो chapli kabab की सबसे बड़ी खासियत होती है, उसकी खासियत ये होती है कि एक तो इसमें हम टमाटर का यूज़ करते हैं और दूसरी खासियत ये होती है काफ़ी बड़े बड़े और पतले पतले बनते हैं। तो हमें एक बारी में बहुत बड़ा साइज़ कीमे का ले लेना है और उसे बिल्कुल पतला सा कर देना है। और मेरे हाथ तो थोड़े छोटे छोटे हैं तो मैं अपनी पाम के अकॉर्डिंग इसको कर रही हूँ। जितना बड़ा, जितनी बड़ी आपकी हथेली हो उतनी बड़ी आप इसके साइज़ को रख सकते हैं। जितना बड़ा बनाएंगे ये उतना ही देखने में खूबसूरत लगेगा। और लास्ट में इसमें एक बारीक सा टमाटर का स्लाइस लगा देंगे, जो कि है chapli kabab की पहचान और इसकी खासियत। ये खाने में जितने देखने में जितने खूबसूरत लगते हैं ना, ये खाने में भी उतने ही मज़ेदार लगते हैं। तो ऑयल को हमें हार हाई फ्लेम पर गर्म करना है और लो टू मीडियम फ्लेम पर इन कबाबों को करना है फ्राई। तो जितना आपके एक बारी में पैन में आ सके आप उतने फ्राई कर लीजिए। जब आपको लगे आ, कि ये एक साइड से हल्के से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तब हम इसकी साइड को चेंज करेंगे। अगर आप तुरंत ही इसकी साइड को चेंज करेंगे ना तो आपके कबाब फट भी सकते हैं। तो एक से दो मिनट बाद ही आपको इसकी साइड को चेंज करना है। तो मैंने एक से दो मिनट बाद जब मुझे लगा कि एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं तो मैंने इनकी साइड को चेंज कर दिया है।
और मेरे घर में ना स्पेशली इन कबाबों को खाना बहुत ज़्यादा पसंद पसंद किया जाता है। तो मेरे चैनल पर आपको ऐसे ही बहुत ही मज़ेदार कबाबों की रेसिपी मिल जाएगी। तो हमने सभी कबाबों को ऐसे ही गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है और इसे खाएंगे हम मज़ेदार ग्रीन चटनी के साथ। अगर आपको इस ग्रीन चटनी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसी ही मज़ेदार इंस्टेंट झटपट रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।